दोस्तों Sagility India Limited इस कंपनी का आईपीओ 5 नवंबर 2024 से 7 नवंबर 2024 के बीच खुलेगा। 10 रुपए इसके फेस वैल्यू रखी गई है और प्राइस बैंड है 28 रुपए से 30 रुपए प्रति शेयर। लॉट साइज 500 शेयरों का रखा गया है। दोस्तों टोटल इशू साइज है 2106 करोड़ 60 लाख रुपए का और पूरा का पूरा जो इशू साइज है वो है 2106 करोड़ 60 लाख रुपए ऑफर फॉर सेल, यानी कंपनी के प्रमोटर्स ये शेयर्स बेच रहे हैं और बेच के अपने जेब में रखेंगे और जाएंगे। कंपनी के एम्प्लॉइज को 2 रुपए प्रति शेयर की डिस्काउंट दी जा रही है। दोस्तों QIB category के लिए इन्होंने 75% शेयर्स रिजर्व रखे हैं। रिटेलरों के लिए यहां पे 10% शेयर्स ऑफर किए जा रहे हैं। NII HNI category के लिए 10-15% शेयर्स रिजर्व्स हैं। अब की डेट्स की बात करते हैं। ओपन और क्लोज 5 से 7 और बेसिस ऑफ अलॉटमेंट फाइनल होगा 8 नवंबर को। इनिशिएशन ऑफ रिफंड होगा 8 नवंबर को और अगर आपको शेयर मिलता है तो आपके डीमैट अकाउंट में 11 नवंबर को क्रेडिट होगा और इस स्टॉक की लिस्टिंग होगी 12 नवंबर को। तो दोस्तों एक नई कंपनी Sagility India Limited इसकी लिस्टिंग होगी 12 नवंबर को। एक नई कंपनी आपके सामने उपस्थित होगी। आइए दोस्तों बात कर लेते हैं कि किस तरह से आपको अप्लाई करना है। रिटेल में एक लॉट के लिए 500 शेयर आपको मिलेंगे, 15,000 रुपए लगाने होंगे। रिटेल में आप एक एक लॉट करके बढ़ेंगे, 13 लॉट तक जाएंगे, 13 लॉट तक 6,500 शेयर्स मिलेंगे आपको, 1,95,000 रुपए लगाने होंगे। SHNI में मिनिमम 14 लॉट के लिए 7,000 शेयरों के लिए आपको लगाना होगा 2,10,000 रुपए। SHNI में मैक्सिमम 66 लाख तक आप जाएंगे, 14 से धीरे धीरे एक एक करके बढ़ेंगे, 33,000 शेयर्स आपको मिलेंगे, 9,90,000 रुपए आपके लगाने होंगे मैक्सिमम। और BHNI में मिनिमम अगर आप BHNI में रहेंगे 10 लाख से ऊपर वाले में तो 67 लॉट के लिए आपको लगाना होगा 33,500 शेयर आपको मिलेंगे, 10,05,000 रुपए। जहां भी आप अपने आप को फिट करेंगे वहां पे आपको एप्लीकेशन हिट करना होगा। अब दोस्तों बात करते हैं कि ये कंपनी करती क्या है, इसके बिजनेस मॉडल के बारे में बात करते हैं। तो Sagility India Limited, इसका पुराना नाम है बर्कमीर इंडिया प्राइवेट लिमिटेड। ये प्रोवाइड करती है health care focus solutions services, ठीक है। Health care focus solution and services किसको प्रोवाइड करती है? Payers and providers. यहां ये ध्यान रखिएगा, मैं इसको हटाता हूं, यहां दो आप हाईलाइट करता हूं मैं यहां पे, पेयर्स एंड प्रोवाइडर्स। क्या प्रोवाइड करने वाले? एक है पेयर्स जो कि यूनाइटेड स्टेट्स में हेल्थ इंश्योरेंस कंपनी जो कि आपके इंश्योरेंस का खर्चा उठाती है, वो एक तरफ हो गए। अब प्रोवाइडर्स कौन है? Hospitals, physicians, diagnostic centres, medical technology कंपनियां, यानी पेयर्स तो इंश्योरेंस कंपनियां हो गई और दूसरी तरफ एक तरफ जो है जिनको कि पेमेंट मिलेगा, इसके बीच का काम ये कंपनी करती है। तो कंपनी करती क्या है? इनके बीच में कंपनी एंटायर जो ऑपरेशनल स्पेक्ट्रम है उसको संभालती है, जैसे कि सेंट्रलाइज क्लेम एडमिनिस्ट्रेशन, जैसे कोई भर्ती हुआ तो उसका क्लेम है वो प्रोसेस करने का काम, क्लिनिकल सर्विस फंक्शन करती है और इसके अंदर पेमेंट इंटीग्रिटी, क्लिनिकल मैनेजमेंट और अदर सर्विसेज के अंदर आता है। और प्रोवाइडर्स के लिए कंपनी ऑफर करती है revenue cycle management services to assist them in managing their billing and claiming treatment. तो भाई अगर कोई एडमिट होगा तो उसका बिल वगैरह जो है जाएगा ना, तो वो जाएगा इनके माध्यम से वो जाता है। इसके अलावा दोस्तों कंपनी कुछ और सर्विसेज प्रोवाइड करती है पेयर्स को, जो कि फार्मेसी बेनिफिट मैनेजमेंट वाली सर्विस है, जो कि मैनेज करते हैं prescription of drug coverage for members, यानी कि इंश्योर्ड्स को, जो कि हेल्थ बेनिफिट प्लान के अंतर्गत आते हैं। दोस्तों कंपनी का पूरा का पूरा बिजनेस आप देख सकते हैं कि यूएसए में है और 31 मार्च 2024 तक कंपनी के 5 लार्जेस्ट कस्टमर ग्रुप हैं जिनको कि कंपनी ने ऑन एन एवरेज 17 साल तक का सर्विस दिया हुआ है। और जनवरी 2024 में company serve 5 of 10 largest players in the US। ठीक है, 10 बड़ी कंपनियों में से 5 में कंपनी ने जो है सर्विस दी है। इन एडिशन कंपनी एक्वायर्ड 20 नए कस्टमर को कंपनी ने 2024 और 23 में एक्वायर्ड किया हुआ है। मार्च 2024 तक कंपनी के पास 35,044 इंप्लॉइज हैं दोस्तों, जिसमें से कि 60% कर्मचारी जो है फीमेल हैं। और 31 मार्च 2024 तक 1687 employees held certification including 374 certified medical coders हैं और 1280 रजिस्टर्ड नर्सेस इन यूएस है, फिलीपींस एंड इंडिया। और उसके अलावा 33 employees with other degree such as dentistry, surgery and pharmacy, इनको यहां रखना पड़ता है। मैं आपको यहां कंपनी की वेबसाइट पर ले आया हूं दोस्तों। यहां आप देखिए कंपनी का क्लेम क्या है, our transformative health care solution, payers, providers, lab and DME, pharma and life sciences. ये इस तरह से करके ये प्रोडक्ट जो है ऑफर कर रहे हैं। कुल मिला के ये लिंकेज का काम प्रोवाइड कर रहे हैं। एक गैप जो है तो उस गैप को फिल करने का काम करते हैं। इन दोनों के बीच का जो गैप है उसको फिल करने का काम कर रहे हैं। सभी को एक प्लेटफॉर्म पे लेके आने का काम कर रहे हैं। तो एक यूनिक बिजनेस मॉडल आप ये कहने का मतलब है कि देख सकते हैं। अब दोस्तों कुछ फाइनेंशियल्स पे नजर डालिए। 31 मार्च 2022 तक कंपनी के पास थे 10,000 करोड़ रुपए के एसेट्स, जो कि 10,590 करोड़ हो गए 31 मार्च 2023 और 31 मार्च 2024 10,664 करोड़ रुपए और फिलहाल 30 जून तक है 10,388 करोड़ रुपए। बात कर लेते हैं कि ये जो बैकअप है वो कहां से आ रहा है। बैकअप आ रहा है बोरोइंग से। बोरोइंग्स कंपनी ने 4,239 करोड़ रुपए ले रखी थी 2022 में, जिसको कि कंपनी ने 2300 करोड़ रुपए किया और उसके बाद 1933 करोड़ किया। और फिलहाल केवल कंपनी के पास जो बोरोइंग्स है वो 943 करोड़ है। तो ये एक बड़ी अच्छी साइन कंपनी ने दिखाई है पिछले 3 सालों में। फाइनेंशियल डिसिप्लिन कंपनी ने शो किया है। रेवेन्यू की बात करें 944 करोड़ से बढ़कर के सीधा हो जाता है 4,236 करोड़ रुपए और फिलहाल 31 मार्च 2024 को 4,781 करोड़, ये स्टेबल हो गया। और अभी 1247 करोड़ जो है वो 30 जून एक क्वार्टर का है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स यहाँ पे कंपनी नुकसान में है 2022 में, और उसके बाद 143 करोड़, then 228 crore और 22 करोड़ रुपए का ये 3 महीने का है।
दोस्तों नेटवर्थ की बात करें तो कंपनी के पास इस समय है नेटवर्थ के रूप में 7,608 करोड़ और रिजर्व्स के रूप में कंपनी के पास है 2,704 करोड़। तो कुल मिलाकर कंपनी के फाइनेंशियल्स जो है काफी दमदार नजर आ रहे हैं। दोस्तों हाई प्राइस बैंड पे कंपनी लिस्ट होगी 14,000 करोड़ रुपए के ऊपर और अगर डेट इक्विटी रेशियो की बात की जाए तो वो लेस देन 1 यानी कि 0.15 है और रिटर्न ऑन नेटवर्थ 0.29 और प्राइस टू बुक 2 और पैट मार्जिन 1.82। अच्छा है, इस पॉइंट पे भी अच्छा है, लेकिन रिटर्न ऑन नेटवर्थ कुछ है नहीं और डेट इक्विटी ये भी एक अच्छा यहाँ साइन है। एक नेगेटिव एस्पेक्ट की बात करूं दोस्तों, यहाँ पे पैट मार्जिन की बात करूं तो 1.82% है, तो जो कि काफी कम है यहाँ पर। दोस्तों एक नए जमाने की कंपनी है तो हाई पी के लिए आप तैयार रहिए, कम से कम कंपनी नुकसान में नहीं है। आजकल तो नुकसान वाली कंपनियां आईपीओ लेकर के आती हैं, जैसे कि आप मार्केट में इसी हफ्ते देख सकेंगे। ईपीएस यहाँ आधा पैसे का है यानी कि आधे रुपए का है और उसके अगेंस्ट में यहाँ 61 का पीई मांगा जा रहा है। ऑब्जेक्टिव क्या है इशू का? ऑब्जेक्टिव कुछ नहीं है, पैसा लेकर के घर जाना है और इक्विटी मार्केट में एक्सचेंज में लिस्ट होने का बेनिफिट उठाना चाहते हैं। ये पूरा का पूरा आईपीओ जो है वो ओएफएस है, तो ये एक नेगेटिव एस्पेक्ट है दोस्तों। तो दोस्तों Sagility india की अगर जहां तक बात की जाए तो आपको क्या लगा, मुझे क्या लगा मैं वो बताता हूं। अभी तक के डिस्क्रिप्शन से आपको क्या लगा वो आप सोचिए। फिलहाल मेरी जो ओपिनियन है वो मैं यहाँ पे रखने जा रहा हूं। बेसिकली देखिए, IT company के रूप में, एक एग्रीगेटर के रूप में ये कंपनी काम कर रही है, जिसमें कि एक तरफ प्रोवाइडर्स हैं, सर्विस के प्रोवाइडर्स हैं, एक तरफ जो है इंश्योरेंस कंपनियां हैं और दूसरी तरफ जो है फार्मासिस्ट भी हैं। सबको कंपनी जोड़ने का काम कर रही है, एक एग्रीगेटर की तरह कंपनी काम कर रही है। सबसे पहले पॉजिटिव्स की बात मैं करता हूं कि ये एक आपको अगेन एक यूनिक बिजनेस मॉडल दिखाई दे रहा है, जिसमें कि कंपनी इन सब लोगों को असिस्ट कर रही है। और दूसरी तरफ कंपनी का ऑन एन एवरेज जो टेन्योर है, एक कस्टमर कंपनी के साथ 17 साल तक रहता है, तो ये भी एक अच्छी बात यहाँ पे आप कह सकते हैं। दूसरी तरफ अगर कंपनी के फंडामेंटल्स की बात करें तो कंपनी एक लार्ज कंपनी। दूसरी तरफ अगर कंपनी के रेवेन्यू की बात करें तो इसमें आप देख सकते हैं कि जबरदस्त तरीके से यहां पे रेवेन्यू बढ़ता हुआ नजर आया लास्ट के 3 सालों में, तो ये एक बढ़िया आपको साइन नजर आ रहा है। लेकिन मार्जिन की बात करें तो मार्जिन दबाव में है। कंपनी का जो मार्जिन है फिलहाल 2% से भी कम है, जहां पर कि कंपनी को काम करना होगा। दोस्तों नेगेटिव एस्पेक्ट की बात करें तो नेगेटिव एस्पेक्ट यहां पर कंपनी के लिए ये है कि कंपनी के सारे कस्टमर यूएसए में है, तो ये सबसे बड़ा रिस्क है। ये रिस्क इसलिए हुआ कि यूएसए का जो बाजार है उस बाजार में कोई भी रेगुलेशन है वो कंपनी को इंपैक्ट करेगा और कंपनी का बिजनेस जो है वो नेगेटिवली इंपैक्ट हो सकता है। तो ये जबरदस्त तरीके से नेगेटिव एस्पेक्ट हो गया। फिलहाल मुझे अगर यहाँ पे पैसा लगाना होता है तो मैं देखता कि लिस्टिंग गेन होगा क्या मुझे, तो लिस्टिंग गेन होने के लिए यहाँ पे लिस्टिंग गेन में GMP आपको देखना होगा। GMP में फिलहाल कोई हलचल नहीं है, कोई भी हलचल होने पर मैं आपको अपडेट करता रहूंगा। फिलहाल मेरे लिए यहाँ पर कोई भी साइन लिस्टिंग गेन का नहीं दिखाई देता। दूसरी तरफ अगर लॉन्ग टर्म की बात की जाए तो लॉन्ग टर्म में अगर आप एक यूनिक बिजनेस मॉडल को अपने पोर्टफोलियो में हिस्सा देना चाहते हैं और एक रिस्क लेना अगर आप चाहते हैं तो पोर्टफोलियो के लिए एक अच्छा स्टॉक ये प्रूव हो सकता है। बात यहाँ पे वैल्यूएशन की है। वैल्यूएशन की बात करना बेमानी है क्योंकि कंपनी एक्सपेंशन में ही है अभी फिलहाल, और एक्सपेंशन के बाद जस्ट प्रॉफिटेबल ही हुई है लास्ट ईयर से। तो उसके बाद कंपनी ने प्रॉफिटेबल होने के बाद आईपीओ लाने की सोची, उसके प्रमोटर ने इसको इनकैश कराने की सोची कि भाई एक नया बिजनेस मॉडल है, यूनिक बिजनेस प्रोपोजिशन है और कंपनी प्रॉफिटेबल हुई है तो चलिए थोड़ा सा पैसा इनकैश करा लेते हैं। तो एक और नेगेटिव मुझसे रह गया, वो आप देखिए कंपनी का पूरा का पूरा जो है ये इशू OFS है, कोई भी पैसा जो है वो कंपनी के पास नहीं जाना है। तो कंपनी ऑलरेडी जो है यहाँ पे जो भी करना था एक्सपेंशन वगैरह वो करके बैठी हुई है। अभी आपको OFS जो शेयर्स बेच रहे हैं उसको लेना है और उनकी जगह कंपनी का मेंबर बन जाना है। तो अगर आप चाहते हैं कि आप प्रमोटर्स की जगह आप मेंबर बनना चाहते हैं तो आपके लिए मोस्ट welcome है। तो दोस्तों ये रही मेरी एनालिसिस। अगर आपको ये एनालिसिस पसंद आई तो थम्स अप दीजिए, लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। चैनल पर नए हैं दोस्तों सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। Thank you so much friends for watching this video.